हेलो, जय हिंद दोस्तों। और देखिए आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी मैथ यानी कि गणित की रहेगी और यहाँ पर हम पूरे पंद्रह प्रश्नों का पेपर डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है आपके एग्जाम में पंद्रह प्रश्न आते हैं गणित से, भाग तीन से। तो यहाँ पर आपके पंद्रह प्रश्न जो है वो अलग अलग टॉपिक से मिक्स प्रश्न रहने वाले हैं, ठीक है। तो साथ में आपको कॉपी पेन लेकर बैठना है, ये आपका PRACTICE SET है और आप खुद देखेंगे कि आपको यहाँ पे बहुत सारी नई चीज़ें देखने को मिलेंगी, बहुत सारी नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी और कैसे जो है आप कैलकुलेशन को कम करके उसको बिना कैलकुलेट करे क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे। बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको ऐसे भी समझाने वाला हूँ, ठीक है। और उससे पहले आपको पता है रोज़ सुबह हमारी दस बजे क्लास होती है मॉर्निंग में, तो इस क्लास को आप ज़रूर अटेंड करेंगे। तो चलिए अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा आपको कॉपी पेन ज़रूर लेकर बैठना है क्योंकि ये आपके मैथ के PRACTICE SET हैं और कुछ लोग क्या करते हैं बस ऐसे ही वीडियो देखते हैं, सोल्व नहीं करते। तो देखिए एग्जाम में फिर आपसे सोल्व नहीं होंगे, आपके मन में ये रहता है कि ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन मैं सोल्व कर लूँगा, बट कैलकुलेशन में फिर मिस्टेक हो जाती है आते हुए क्वेश्चन में, फिर क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो ये PRACTICE SET के लिए आपको क्वेश्चन दिए गए हैं, आपको PRACTICE SET लगाना है, ठीक है। और मेरे से पहले आपको जवाब देना है क्वेश्चंस का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, ए और बी मिलकर किसी काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि ए अकेला उस काम को तीस दिन में पूरा कर सकता है, तो बी इस कार्य को कितने दिन में कर सकता है? तो फटाफट से आंसर देना है। मैं इसका सॉल्यूशन करने जा रहा हूँ क्योंकि मैं सॉल्यूशन करूँगा, मैं समझाऊंगा तो मुझे टाइम लगेगा। अगर आप खुद सॉल्व करेंगे तो आप जल्दी सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो मेरे से पहले आप आंसर दे देंगे। तो देखिएगा ए प्लस बी है ना, ए प्लस बी ये किसी काम को बारह दिन में पूरा करते हैं। नेक्स्ट बोल रहा है जो ए अकेला है वो किसी काम को कितने दिन में करता है भाई, वो करता है तीस दिन में। अगर मैं इन दोनों का एलसीएम ले लूँ तो ये हमारे पास टोटल वर्क आ जाएगा कि टोटल वर्क दोनों का कितना है। तो इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा साठ, यानी कि हमारे पास क्या है, साठ जो है वो टोटल वर्क है। अब बारह पंजे साठ होता है, तीस दूनी साठ होता है। अब ये आ गई इनकी पाँच और दो क्या हो गई, इनकी एफिशिएंसी आ गई, इनकी काम करने की क्षमता आ गई। हमसे बोला है बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। तो देखिएगा नीचे काम हमारे पास टोटल साठ है, हमने भी एलसीएम लेके काम निकाला है साठ। हमसे बोला है बी अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। अब ए और बी की जो क्षमता है वो पाँच है दोनों की, और सिर्फ ए की जो अकेले की क्षमता है वो दो है। तो अगर मैं इस पाँच में से दो माइनस कर दूं, ठीक है, तो हमारे पास तीन आएगा, जो कि क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ बी की क्षमता होगी। समझ में आई बात? तो हमसे पूछा बी अकेला उसे कितने दिन में करेगा, तो बी की क्षमता तीन है, कुल वर्क साठ है, तीन को साठ से भाग कर देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, बीस। तो जो बी अकेला है उसे बीस दिन में करेगा। ऑप्शन बी जिन्होंने भी सबका आंसर सही है क्या? ऑप्शन बी जिन्होंने बीस दिया उन सभी का आंसर सही है, सभी का आंसर सही आ रहा है ना? ओके, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इस तरह से, एक घड़ी पर 230 रुपये अंकित हैं और 12% की छूट पर बेची जाती है, तो घड़ी का विक्रय मूल्य क्या होगा? फटाफट से आपको आंसर देना है। और देखिएगा इस क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, आप बिना पूरा सॉल्यूशन करें, आप आधे सॉल्यूशन में आप कैसे इसको आंसर लगा देंगे, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहले आपको मैं विक्रय मूल्य का फॉर्मूला बताना चाहूँगा कि विक्रय मूल्य का फॉर्मूला क्या होता है। खैर यहाँ पे हमको फॉर्मूला डिस्कस करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको पता है कि 230 रुपये किसी घड़ी का अंकित मूल्य है, उस पर हमने 12% की छूट दी तो 12% को मैं 88 लिख सकता हूँ ना। क्या मैं 88 लिख सकता हूँ? 12% को बिल्कुल लिख सकता हूँ। कुछ लोग क्या कर रहे होंगे कि 230 का पहले 12% निकालेंगे, फिर जो आएगा उसमें से आप 230 को माइनस करेंगे, तब विक्रय मूल्य निकालेंगे। बट हम डायरेक्ट करेंगे और यहाँ पर भी हम पूरा सोल्व नहीं करेंगे, आपको देखना है, ठीक है। उससे पहले आप क्वेश्चन को सोल्व कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिएगा नीचे हमारा क्या आएगा, 100 आ जाएगा प्रतिशत का 12% 88 अपॉन में 100, ठीक है। अगर हमने इसको सोल्व कर दिया तो हमारा विक्रय मूल्य आ जाएगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो अब देखिएगा एक ज़ीरो से हमारी ये ज़ीरो कट गई। अब हमको एक चीज़ पता लग गई कि जो हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे, नीचे हमारा 10 है तो उसमें एक डिजिट छोड़ के लास्ट वाला एक पॉइंट आएगा, तो हम बोल सकते हैं कि जो ऑप्शन बी है वो हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप स्मार्ट वर्क कर सकते हैं। इसको पूरा सॉल्व करने के बजाय आप क्या करेंगे, 8 तिया कितने होते हैं भाई, 24 होते हैं, यानी कि जो आपका लास्ट का डिजिट है वो 4 आएगा, वो 4 आएगा ही आएगा। अगर आप पूरा मल्टीप्लाई करेंगे तो भी लास्ट का जो डिजिट है वो कितना आएगा, 4 आएगा, ठीक है ना। 8 तिया कितने होते हैं, 8 तिया 24 होते हैं, तो लास्ट डिजिट कितना आएगा, 4 आएगा। ये चीज़ आपको पता होगी भाई। अब 4 के बाद क्या होगा, फिर हमारा 0, एक डिजिट छोड़ के 0 आएगा क्योंकि नीचे 10 है। बस यहाँ पे आपको एक ही ऑप्शन में ऐसा ऑप्शन मिल रहा है जिसके लास्ट डिजिट में 4 है, जो कि ऑप्शन है सी 202.4। तो आप इतना ही करके क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। और यहाँ पर तो मैं आपको लिख के समझा रहा हूँ, आपको तो ये माइंड में ही पता लग जाएगा कि 8 या 24, एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसके लास्ट में 4 है और वो आपको आंसर कर देना है, ठीक है ना। क्या समझ पा रहे हो क्या इतना समझा रहा हूँ मैं? आप लोगों ने मुझे पता है पूरा सॉल्व किया होगा, आपने ये ट्रिक नहीं लगाई होगी। ये स्मार्ट वर्क होता है, ठीक है, ये ट्रिक नहीं है, ये स्मार्ट वर्क है। आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर ऑप्शन सी ही आएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 3, और बहुत सारी चीज़ें आपको मैं सिखाऊंगा। एक क्वेश्चन ये है कि एक वस्तु को पाँच सौ चौबीस रुपये में बेचने पर जो लाभ होता है वह उसी वस्तु को चार सौ बावन रुपये में बेचने पर होने वाली हानि के समान है। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
तो देखिए इस क्वेश्चन का मैं आपको बेसिक भी बताऊंगा और ट्रिक भी बताऊंगा। तो पहले मैं आपको ट्रिक ही बताऊंगा क्योंकि लोगों को ट्रिक जानने की उत्सुकता रहती है, बट फिर आपको ये क्वेश्चन पूरा देखना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको बेसिक भी बताऊंगा। बेसिक भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लेना, चाहे इसको आप अपनी नोटबुक में नोट कर लेना। अगर ये क्वेश्चन आएगा तो बिल्कुल सेम ऐसी ही लैंग्वेज में आएगा, इसमें लैंग्वेज चेंज नहीं होगी, ठीक है। बस आपकी जो रकम है यही चेंज होगी, लैंग्वेज बिल्कुल सेम रहती है क्योंकि ये क्वेश्चन का टाइप है। अब अगर सामने ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो ट्रिक मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ, पहले आपको कैसे सॉल्व करना है, साथ साथ आप सॉल्व करते रहना। अगर आपसे नहीं सॉल्व हो रहा तभी आपको सॉल्यूशन देखना है, और सॉल्यूशन आपको वैसे भी देखना है कि अगर मैं आपसे थोड़ा अलग सॉल्यूशन कर रहा हूँ, आपको कुछ नई चीज़ सीखने को मिल रही है तो वो आपके लिए बेटर है। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप क्या करेंगे, इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे और दो से भाग कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। 524 नीचे हमारा आएगा चार सौ बावन, इनको हम जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चार दूनी चार और दो छः, पाँच और दो सात, यहाँ पे आ जाएगा हमारा नौ सौ छिहत्तर, ठीक है भाई। अब नौ सौ छिहत्तर को आपको क्या करना है, बस दो से भाग कर देना है और यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, चार सौ अट्ठासी रुपये जो है यहाँ से आपका सही आंसर होगा, ठीक है। क्या समझ पा रहे हो क्या? कोई भी अगर आपके पास ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको ऐसे सॉल्व करना है, इन दोनों को जोड़ के बस आपको दो से भाग कर देना है, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। अगर आप एग्जाम में ये चीज़ भूल गए, ठीक है, तो आपको बेसिक भी पता होना चाहिए क्योंकि ये ट्रिक है और ये ट्रिक हंड्रेड परसेंट इसी क्वेश्चन में लगेगी। आपके अगर पास कोई बुक है तो वहाँ पर भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन जरूर मिलेगा प्रॉफिट एंड लॉस का, उसमें आप ये ट्रिक लगा कर देखना, हंड्रेड परसेंट ये ट्रिक लगेगी। अब मैं आपको बेसिक बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो में आपको बने रहना है। और अगर जिन्होंने भी वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा क्योंकि ये आपका practice set चल रहा है यहाँ पे। तो देखिएगा यहाँ पे कि माना मैंने जो क्रय मूल्य है, हमको क्रय मूल्य निकालना है ना, माना मैंने क्रय मूल्य एक्स, सीपी हमारा क्या है, एक्स है। अब पहली कंडीशन में क्या हो रहा है, हमको लाभ हो रहा है पाँच सौ चौबीस रुपये में बेचने पर। लाभ क्या होता है भाई, एस पी माइनस सी पी होता है, है ना, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य लाभ होता है। तो देखिए पाँच सौ चौबीस रुपये में बेचने पर, यानी कि विक्रय मूल्य कितना है यहाँ पे पाँच सौ चौबीस रुपये है, और सीपी हमने एक्स माना तो यहाँ पे हमने एक्स लिख दिया, ठीक है भाई। बराबर हमारा क्या आएगा, दूसरी लाइन बोल रहा है कि चार सौ बावन रुपये में बेचने पर होने वाली हानि के समान है। अगर यहाँ पे हानि हो रही है तो हानि मतलब क्या होता है, सीपी माइनस एसपी होता है, ठीक है भाई, हानि होता है सीपी माइनस एसपी। तो यहाँ पर हम ऐसे लिख देंगे, फिर सीपी हमारा कितना है, हमने एक्स लिया है, और एसपी हमारा कितना है, चार सौ बावन है। चीज़ें समझ में आ रही हैं क्या? जो क्वेश्चन में लिखा है बस मैंने यहाँ पे वो ड्रॉ किया है। अब सीधी सी बात है, ये इधर एक्स जाके यहाँ पे जमा हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स, है ना। और ये माइनस का चार सौ बावन है, इधर जाके प्लस का हो जाएगा। तो यहाँ पर इन ये दोनों आपस में फिर जुड़ जाएंगे, तो जुड़ने के बाद यहाँ पे कितना बनेगा, फिर से नौ सौ छिहत्तर बनेगा। समझ में आई बात। अब टू एक्स की वैल्यू नौ सौ छिहत्तर है तो इसको फिर से काटेंगे तो यहाँ पे कितना जाएगा, चार सौ अट्ठासी आ जाएगा और यहाँ पे आएगा एक्स। तो क्रय मूल्य हमने एक्स माना था, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चार सौ अट्ठासी रुपये आ गई। तो यहाँ से भी आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। यदि आपको ट्रिक भूल गए, आपको ट्रिक ध्यान में नहीं आ रही, तो आप बिल्कुल बेसिक अप्रोच से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्या सबको समझ में आया है क्या? और आंसर भी सभी के सही आ रहे होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे हमारा, फटाफट से सॉल्व करना है इस क्वेश्चन को आपको कि साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ती हुई पचहत्तर मीटर लंबी रेलगाड़ी एक निश्चित टेलीग्राफ पोस्ट को कितने समय में पार करेगी। तो देखिएगा सबसे पहले आपको पता होना चाहिए हमको यहाँ पे निकालना है समय, और जो हमारा समय का फॉर्मूला होता है, स्पीड का फॉर्मूला होता है, समय कह रहा हूँ तो टाइम होगा, ठीक है। आपको क्वेश्चन सॉल्व करते रहना है पहले, ताकि आप मेरे से पहले जवाब दे पाएँ। टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। और आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि हमको जो समय पूछा है वो सेकंड में पूछा है। हमारा जो दूरी है वो पचहत्तर मीटर है मीटर में, बट हमारी जो स्पीड है वो किलोमीटर प्रति घंटे में है। और किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए हम स्पीड को क्या करते हैं, पाँच बटे अठारह से गुणा करेंगे यदि हमको किलोमीटर से मीटर प्रति सेकंड में बदलना है। ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर हमको इसको किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना होता तो हम क्या करते, अठारह बटे पाँच से गुणा करते। तो आपको ये चीज़ बस लिखनी है और आपका यहाँ से आंसर आ जाएगा। और लोग बहुत सारे स्टूडेंट का आंसर आ भी गया है। अब मैं क्योंकि समझा रहा हूँ तो मैं स्लो समझाऊंगा, क्योंकि मुझे सभी स्टूडेंट को लेकर चलना होता है। तो देखिएगा डिस्टेंस हमारा कितना है भाई, सेवेंटी फाइव है। स्पीड हमको दे रखी है साठ, साठ तो हमको स्पीड दे रखी है, बट पाँच बटे अठारह से हमको गुणा भी करना है क्योंकि हमको इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलना है। अब ये अठारह नीचे से रहकर कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। क्या इतना सब लोग समझ पाए हो क्या? अब देखिएगा यहाँ पे छः दहा साठ, ठीक है, और छः तिया अठारह, पाँच से काट दूंगा तो ये पंद्रह पाँच पचहत्तर होता है, ठीक है। अब पाँच और पंद्रह और तीन बचे हैं, पंद्रह तिया कितने होते हैं भाई, पैंतालीस होते हैं, ठीक है। और नीचे हमारा दस है तो फोर पॉइंट फाइव हो जाएगा, एक डिजिट छोड़ के हम डेसिमल लगा देंगे। तो चार पॉइंट पाँच सेकंड हमारा ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी को समझ में आया है और सभी का आंसर सही आ रहा है ना? ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। और हाँ, अभी तक आपने वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है तो आपको वीडियो तो लाइक करना पड़ेगा, ठीक है। आप ऐसे वीडियो देखकर मत जाया करो, वीडियो को लाइक किया करो। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, आपसे बोला है जो निम्न व्यंजक का इकाई का अंक क्या होगा। ये आपके पास संख्या दे रखी है, इसका इकाई का अंक आपको बताना है।
तो इसमें आपको स्मार्ट वर्क क्या करना है, अब ऐसे मत, इकाई का अंक सबको पता है कि लास्ट के जो इकाई के अंक दिए होंगे बस हमको उन्हीं से मतलब होता है, हमको इन्हीं को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। बट इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं कि जो एक इकाई अंक है लास्ट का वो जीरो है एक संख्या का। अब जीरो को आप किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर ज़ीरो ही आएगा, इकाई का अंक है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो हमारा बिल्कुल सही होगा, ज़ीरो। ठीक है, सबको समझ में आया, इसमें कुछ भी करने का नहीं था। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर छः, और क्वेश्चन नंबर छः के भी आंसर आने लगे हैं क्योंकि क्वेश्चन नंबर छः दिख रहा था पहले ही कि दो संख्याएं सात और इक्कीस का तीसरा अनुपातिक क्या है। फटाफट से सोल्व कीजिएगा। सात और इक्कीस का तीसरा अनुपातिक क्या है, तो देखिएगा जो तीसरे अनुपात निकालने का सूत्र होता है वो होता है बी स्क्वायर भाग ए। ओके, और बी क्या है वो हमारा इक्कीस है, ए हमारा सात है। अब इक्कीस का स्क्वायर नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इक्कीस गुणा इक्कीस लिख देंगे दो बार, ठीक है। और भाग हम किससे करेंगे, सात से करेंगे। सात एकम सात, सात तिया कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं, और इक्कीस तिया कितना होगा, तिरसठ होगा। तो यहाँ पे क्या आंसर आएगा आपका, ऑप्शन बी आएगा। क्या सभी का आंसर सही आ रहा है? सभी का आंसर सही है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, और वीडियो आपको कंप्लीट देखना है क्योंकि आप पेपर में ऐसा नहीं कर सकते कि पाँच छः क्वेश्चन करके वीडियो को छोड़ दें या क्वेश्चन को ही छोड़ दें। वहाँ पे आप पूरा क्वेश्चन करेंगे। ये आपका practice set है कि आपकी अगर कैलकुलेशन में यहाँ पर गलती हुई है तो इसका मतलब आपकी कैलकुलेशन में वहाँ पर भी गलती होगी ही होगी। तो देखिएगा, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 200 और 320 को समान रूप से भाग दिया जा सके। तो संख्याएं आपको दे रखी हैं 200 और 300। आपको कुछ नहीं करना, बस आपको इनका एचसीएफ निकालना है। जो इनका एचसीएफ होगा वो आंसर होगा सबसे बड़ी संख्या, ठीक है, एचसीएफ में भी सबसे बड़ी संख्या। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा 40। इन दोनों का एचसीएफ जो होगा वो कितना होगा भाई, 40 होगा। सबसे बड़ी संख्या, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं कि जो 40 है सबसे बड़ी संख्या बोला तो आप सबसे बड़ी संख्या से पहले ट्राई करो। जो 40 है इस 40 से आप दोनों को भाग देकर देखो, अगर दोनों भाग हो रही हैं तो आपका आंसर बिल्कुल सही है भाई यहाँ पे, है ना। यह है 320, ठीक है। तो आपका जो 40 जो है वो यहाँ से दोनों को भाग कर देगा, तो ऑप्शन आपका डी आंसर करेक्ट होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आठ देखिएगा फटाफट से। एक दुकानदार ग्राहक को 10% की छूट देने के पश्चात भी 20% का लाभ कमाता है। 450 रुपये अगर क्रय मूल्य है तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा।
और ये प्रश्न मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ। इसके लिए मैं आपको एक फॉर्मूला बताना चाहूँगा, आपको एक फॉर्मूला याद रखना है कि जो हमारा सीपी होगा वो क्या होगा भाई, हंड्रेड माइनस लॉस होगा, और जो हमारा एसपी होगा वो होगा हमारा हंड्रेड प्लस प्रॉफिट। एसपी नहीं है, ये हमारा एमपी है, अंकित मूल्य है, ठीक है। ये एमपी है, इसको ठीक कर देना भाई, एमपी है। इतनी चीज़ समझ में आ गई। तो देखिएगा यहाँ पे जो सीपी है वो कितना होता है, हंड्रेड माइनस लॉस होता है, और ये चीज़ें अपने आप में भाग में होती हैं। बस ये जो ट्रिक है ये आपको ध्यान रखनी है। हंड्रेड माइनस लॉस होता है तो लॉस हमारा दस परसेंट की छूट दे रहा है, तो ये सीपी हो गया हमारा नब्बे, और जो एमपी है वो हमारा कितना हो जाएगा, बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, तो एमपी हमारा एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। ये हमारे डिविजिबल में है। तो देखिएगा यहाँ से सीपी जो हमको दे रखा है वो दे रखा है चार सौ पचास, तो यहाँ पे हमको कितना दे रखा है सीपी भाई, चार सौ पचास दे रखा है। तो नब्बे की वैल्यू चार सौ पचास हो गई, तो कैंसिल करो इसको। यहाँ पे नौ पंजे कितना होता है भाई, नौ पाँच पैंतालीस होता है। अब यहाँ पे एक की वैल्यू कितनी आई है, पाँच आई है। हमको निकालना है एक सौ बीस की वैल्यू, क्योंकि एमपी का मूल्य कितना है, एक सौ बीस है। तो आप क्या करेंगे, इस पाँच को एक सौ बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह पंजे कितना होता है, साठ। छः सौ जो है वो आपका सही आंसर होगा। क्या सभी का आंसर सही आ रहा है? ऑप्शन बी, यहाँ पे दो ऑप्शन में छः सौ हो गया, ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लेना, कोई भी एक ऑप्शन आपका ठीक होगा, छः सौ रुपये। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ए बी से तीस प्रतिशत अधिक कार्य कुशल है, जो अकेले एक कार्य को तेईस दिन में कर सकता है। ए और बी मिलकर कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? फटाफट से सोल्व करना है, मैं क्वेश्चन को सोल्व करवा रहा हूँ। तो देखिएगा, सबसे पहले बात आपको पता होना चाहिए कि जो हमारा वर्क होता है, जो हमारा काम होता है, वो क्या होता है, एफिशिएंसी इनटू टाइम होता है। यानी कि क्षमता और समय को हम गुणा करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, काम आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान होनी चाहिए, ये होता है हमारा टाइम एंड वर्क का फॉर्मूला। अब आपसे बोला है कि ए, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी, ए बी से तीस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है, यानी कि अगर बी की एफिशिएंसी सौ है तो ए की क्षमता कितनी होगी भाई, एक सौ तीस होगी। ये इनकी एफिशिएंसी है, क्षमता है, ठीक है, अधिक कार्यकुशल है। तो जीरो से आप जीरो कैंसिल कर सकते हैं, यहाँ पे तेरह रेशो दस जो है इनकी क्षमता का अनुपात आ गया। अब आपसे बोला है कि जो अकेला एक काम को तेईस दिन में कर सकता है, यानी कि जो ए है ये अकेला एक काम को तेईस दिन में कर सकता है। अब ए की एफिशिएंसी तेरह है और ए का हमको टाइम दे दिया कितना, तेईस दिन। तो अगर मैं एफिशिएंसी इंटू टाइम करूं, जैसा मैंने आपको यहाँ पे बताया था, तो हमारा क्या आ जाएगा भाई, वर्क आ जाएगा।
ठीक है, तो हमको क्या करना है, तेरह को और तेईस को गुणा करना है आपस में। तो मैं फटाफट यहाँ पे गुणा कर देता हूँ, तेईस गुणा तेरह, ठीक है, नौ छः तीन दो। तो गुणा करने के बाद यहाँ पे हमारा दो सौ निन्यानवे आएगा। ठीक है भाई, कितना आएगा, दो सौ निन्यानवे आएगा। तो इसको रफ करते हैं फटाफट। तो यानी कि आपको पता लग गया कि जो हमारे पास वर्क है, जो हमारे पास क्या है, वर्क है, वो कितना है, दो सौ निन्यानवे है। करेक्ट है भाई इतनी। अब यहाँ से आपको बोला है कि ए और बी दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे। अब ए की एफिशिएंसी कितनी है यहाँ पे, तेरह है, बी की एफिशिएंसी कितनी है भाई, दस है, है ना। ए और बी की एफिशिएंसी कितनी है, तेरह और दस है। ये दोनों पूछा है कितने दिन में करेंगे, तो इन दोनों का टोटल हो जाएगा तेईस। अब तेईस को मैं दो सौ निन्यानवे से करूँगा मैं भाग, तो यहाँ पे मेरा आंसर कितना आएगा, तेरह आएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। सभी का आंसर करेक्ट है ना? कुछ लोगों के ग्यारह आंसर आ रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ऑप्शन जो है बी इसका करेक्ट होगा ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पे दस है कि एक्स और वाई का जो अनुपात है वो दे रखा है हमको तीन रेशो चार, तो हमको इसका अनुपात बताना है। तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसा क्वेश्चन आपके Army gd के एग्जाम में आता है। तो यहाँ पर देखिएगा x की वैल्यू कितनी है भाई, तीन है, और y की वैल्यू कितनी है, चार है। आप डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू रखिएगा, इसको थोड़ा और नीचे करता हूँ ताकि मैं आपको डायरेक्ट वैल्यू रख के दिखाऊँ। तो देखिएगा x की वैल्यू कितनी है, तीन है। अगर मैं तीन को चार से गुणा करूँ तो चार तिया कितने होते हैं, बारह होते हैं। यहीं पे मैं लिख देता हूँ ऊपर, ठीक है। Y की वैल्यू चार है, तो अगर मैं बारह को, सॉरी यहाँ पे y की वैल्यू चार है, यहाँ पे माइनस चार होगा डायरेक्ट, ठीक है। तो बारह में से चार गए, कितना हो गया यहाँ पे, आठ हो गया, यहाँ पे आठ आ गया रेशो में। अब दूसरे दूसरा आपको सोल्व करना है कि तीन एक्स की वैल्यू यहाँ पे तीन रखूँगा तो तीन दूनी कितना होगा, छः होगा, प्लस y की वैल्यू कितनी है, चार है, तो चार तिया कितने हो जाएंगे, बारह हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने बारह लिख दिया। बारह और छः कितने होते हैं भाई, अठारह होते हैं। तो यहाँ पे आठ रेशो अठारह हो गया, है ना। अब इसको हम सोल्व करेंगे, दो चौके आठ और दो नी में अठारह, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, फोर रेशो नाइन होगा। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उम्मीद करूंगा सभी ने सही आंसर दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इस तरह से है कि दो संख्याओं का मैस है पै तथा लेस है पै इतना इतना दे रखा है आपको, ठीक है। आपको बतानी है एक संख्या अगर बहत्तर है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो आपको इसका फॉर्मूला पता होगा कि एलसीएम गुणा एचसीएफ बराबर किसके होता है, दोनों संख्याओं के गुणनफल के, दोनों संख्याओं के गुणनफल के, ठीक है। तो देखिएगा एलसीएम हमको दे रखा है कितना, बारह सौ चौबीस, एचसीएफ हमको कितना दे रखा है भाई यहाँ पे चार, एक संख्या हमको दे रखी है बहत्तर, दूसरी संख्या हमारी कितनी है, एक्स है, ठीक है। दोनों संख्याओं के गुणनफल के ये बराबर होता है। अब इसको कैंसिल कर दो आप, चार एकम चार से काटेंगे हम, चार एकम चार और चारों अट्ठे बत्तीस, ठीक है, अगर आप इसको 18 को इससे कैंसिल करोगे तो यहाँ पे जो 68 है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, 68 आएगी, जो कि ऑप्शन सी में दे रखा है। क्या सभी का आंसर बिल्कुल सही है क्या? क्या सभी का 68 आ रहा है? ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्योंकि हमारा वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, बट मैं फिर भी आपको ऐसे ही समझाऊंगा क्योंकि मुझे आपको क्वेश्चन सारे समझाने हैं, क्योंकि सॉल्व करना होता है तो मैं खुद करके निकल जाता। 80 लीटर दूध और पानी के मिश्रण में 10% दूध है, इसमें कितना पानी और मिलाएं ताकि यह 5% दूध वाला मिश्रण बन जाए। अब सिंपल सा प्रश्न है कि 80 आपके पास लीटर है, मिश्रण है दूध और पानी का, इसके अंदर 10% क्या है, दूध है, तो 80 का 10% कितना होता है, 8 होता है। यानी कि आपको पता लग गया कि इसके अंदर जो 8% है, 8% नहीं 8 जो है वो दूध है। अब इस दूध 8 को हमको 5% बनाना है। ठीक है भाई, 5% बनाना है, सीधी सी बात है। तो देखिएगा, इसको थोड़ा और ऊपर लिख लेता हूँ, इसको सबको कट के, है ना। 8 जो है इसके अंदर दूध है। आप क्या कह रहा है कि जो इसमें कितना लीटर पानी और मिलाया जाए, यानी कि जो मिश्रण है 80 लीटर, इसमें बोल रहा है कितना पानी और मिलाएं ताकि दूध 5% हो जाए। तो मिश्रण हमारा 80 लीटर है, कितना पानी हमको मिलाना है वो हमको पता नहीं, उसको हमने लिख दिया x, ताकि हमने x तो पानी इसमें मिलाया ही होगा। और ये दूध कितना हो जाएगा यहाँ से फिर 5% हो जाएगा। 5% यानी कि पाँच बटा सौ है ना, और पाँच बटा सौ अगर हम कैंसिल करेंगे आपस में तो यहाँ पे एक बटा बीस हो जाएगा। क्या इतनी चीज़ सबको समझ में आई है क्या? आप सीधी सी बात है, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे और आपका यहाँ से आंसर आ जाएगा कि यहाँ पे होगा अस्सी गुणा बीस एक, आठ गुणा बीस एक सौ साठ बराबर अस्सी प्लस एक्स। ठीक है, ये अस्सी इधर जाके एक सौ साठ में माइनस होगा तो यहाँ पे अस्सी बच गया और यहाँ पे कितना बच गया आपके पास, एक्स बच गया। और एक्स की वैल्यू कितनी है आपके पास, अस्सी है, तो ऑप्शन डी आपका सही होगा। क्या सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है क्या? बिल्कुल बेसिक से आपको समझा रहा हूँ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हमारा तेरह है और कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए हैं। ठीक है, आपके एग्जाम में जो पंद्रह प्रश्न होंगे इसमें से आप जो है बारह और तेरह क्वेश्चन आपको आसान आएंगे, बेसिक आएंगे, क्वेश्चन सभी आसान आएंगे। बट देखिए कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जिसके अंदर आपको कैलकुलेशन करनी पड़ जाएगी और आपका थोड़ा समय ख़राब होगा। बट यहाँ पर मैं आपके लिए वीडियो किस लिए बना रहा हूँ, इसीलिए बना रहा हूँ। इस क्वेश्चन को भी आप बिना कैलकुलेशन के सिर्फ पाँच सेकंड में सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो मैं आपको वो चीज़ भी बताऊंगा, पहले मैं आपको उसका बेसिक बता रहा हूँ, फिर आपको मैं वो चीज़ बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा कि एक मैच में सात खिलाड़ी द्वारा बनाए गए सात रनों का औसत कितना है, तिरपन है। यदि छः खिलाड़ियों द्वारा बनाए गए रन इस प्रकार से हैं तब सातवें खिलाड़ी के कितने रन बनाए, ये हमको निकालना है।
तो देखिएगा कि सात खिलाड़ियों द्वारा त्रे मैचों का औसत कितना है भाई, रनों का औसत है वो तिरपन है, ठीक है। अगर मैं सात को तिरपन से गुणा कर दूं तो हमारे पास टोटल रन आ जाएंगे, और जो हमारे टोटल रन होंगे सात को तिरपन से गुणा करने पर वो हमारा कितना आएगा, तीन सौ इकहत्तर आएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका मल्टीप्लाई में ही टाइम लगेगा, ये मुझे पता है, बट मुझे इसका पता है इसलिए मैं फटाफट से कर रहा हूँ। अभी आपको मैं जो ट्रिक बताऊँगा उस ट्रिक से आपको मल्टीप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिएगा जो छः विद्यार्थी छः की तरह बनाए गए रन जो हैं वो इतने हैं। अगर मैं यहाँ पे इनकी वैल्यू लिख दूँ तो ये कितना होगा भाई, ये छः के द्वारा बनाए गए रन हैं। सातवें के हमको रन निकालने हैं तो हम तीन सौ इकहत्तर में से ये माइनस कर देंगे तो हमारा जो है जो एक परसेंट बचेगा सातवां, उसकी वैल्यू आ जाएगी इसको घटाने पर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अभी इन सबको जोड़ देना है। जो आपको यहाँ पे संख्याएं दिख रही हैं एक सौ इक्कीस, चालीस, छब्बीस, इन सबको यदि आप जोड़ेंगे, क्योंकि मेरे को यहाँ पे फटाफट दिख रहा है, मैंने यहाँ पे जोड़ा हुआ है पहले ही, तो यहाँ पे आपका जो आएगा यहाँ पे आएगा तीन सौ अट्ठाईस आएगा। कोई दिक्कत, आप जोड़ रहे होंगे तो आप जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं आपको बेसिक समझा रहा हूँ, ठीक है। जो मैं ट्रिक बताऊंगा उसमें आप देखना कि आप कितनी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। अब यहाँ पे माइनस करेंगे आठ एकम, यहाँ पे सीधा आएगा तीन आएगा भाई, यहाँ पे यहाँ पे आएगा चार, ठीक है। पाँच में से छः में से दो गए चार, तो फोर्टी थ्री आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। ये तो है बेसिक। यहाँ पे आपको समय किस में लगेगा, सात को तिरपन से गुणा करने में समय लगेगा और इन सबको जोड़ने में समय लगेगा। और फिर से अगर कैलकुलेशन में गलती हो गई तो आपका आंसर गलत या फिर आपका समय ख़राब। अब इसको मैं समझाता हूँ आपको ट्रिक के साथ। तो देखिएगा कि सात खिलाड़ियों के द्वारा बनाए गए जो औसत रन है वो कितने हैं, तिरपन हैं। कि यदि मैं सात को गुणा करूँगा तिरपन से तभी हमारे टोटल रन आएंगे भाई, ये तो हमको स्टेप फॉलो करना ही है। तो देखिएगा सात या कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं। तो मेरे को इतना पता है कि जो मेरा लास्ट का इकाई का अंक है वो एक आएगा, इससे पहले बाकी हमारी कुछ संख्याएं होंगी उसको हमने नहीं लिखा, बस आपको इतना कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने इकाई का अंक लिखा है तो हम यहाँ पर भी इकाई का अंक लिखेंगे इन सभी को जोड़कर। आप इसको जोड़ना मत, क्योंकि हमको इकाई का अंक चाहिए तो हम सिर्फ इकाई के अंक को ही जोड़ेंगे। देखिएगा आठ सात कितने होते हैं, पंद्रह होते हैं, पंद्रह और छः कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं, इक्कीस और छः कितने होंगे, सत्ताईस, और सत्ताईस और एक, क्योंकि यहाँ पर तो जीरो है इसको मत जोड़ो, सत्ताईस और एक कितना होगा, अट्ठाईस, ठीक है। तो यानी कि जो इसका इकाई का अंक होगा वो कितना आएगा, आठ आएगा, और इससे पहले कुछ ना कुछ संख्याएं ज़रूर होंगी, उसको हमने नहीं लिखा। आपको इतना तो पता है, आपको इसमें से ये माइनस करना है भाई, है ना, क्योंकि ये सात का है और ये छः का है, तो माइनस कर दो भाई। इससे पहले कोई ना कोई संख्या होगी तो यहाँ पे आप हासिल लेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह बनेगा ये। अब ग्यारह में से आठ गए तो तीन। अब आपको दिख रहा है कि जो आपका जो आंसर आएगा उसके यूनिट डिजिट में भी तीन होगा। तीन किस में है, ऑप्शन सी में है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, आप इसको ऐसे कर सकते हैं, बट ध्यान रखना ये ट्रिक आपको तभी लगानी है जब आपके जो ऑप्शन हैं उनके इकाई के अंक सभी के अलग अलग हैं, राइट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर चौदह। सभी को समझ में आया होगा कि दो वर्षों के अंतराल में पैदा हुए बच्चे, दो वर्षों के अंतराल में पैदा हुए पांच बच्चों की उम्र का योग साठ वर्ष है, सबसे बड़े बच्चे की उम्र क्या है? अब इस क्वेश्चन में कुछ लोगों को प्रॉब्लम होगी, फटाफट से करिएगा, मैं आपको सॉल्व करवा देता हूँ कि माना मैंने जो सबसे छोटा बच्चा है उसकी उम्र x है, सबसे छोटे बच्चे की उम्र कितनी है, x है। तो यहाँ पर देखिएगा x दो वर्ष का गैप हो रहा है तो सब में दो दो का गैप होगा, यहाँ पे x प्लस दो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे फिर कितना होगा, x प्लस चार होगा क्योंकि दो वर्ष का गैप है। यहाँ पे कितना होगा भाई, x प्लस छः होगा। बहुत ईजी है, ठीक है। आप ये मत सोचना कि x x लिख रहा हूँ बहुत लंबा चला गया ना, क्वेश्चन बहुत ईजी है। एक दो तीन चार पाँच, ये पांच संख्याएं हो गई भाई, पांच बच्चे हो गए। इनका जो टोटल है वो कितना दे रखा है हमको, साठ दे रखा है। यहाँ पे मैंने साठ लिख दिया, ठीक है ना। यहाँ पे सबको दिखाई दे रहा है क्या? शायद नहीं दिखाई दे रहा है ना, कोई बात नहीं, इसको थोड़ा और कर लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे है x प्लस छः, ठीक है, यहाँ पे है हमारा x प्लस आठ और ये बराबर में कितना है भाई, साठ है। अब ठीक है ना। तो देखिएगा ये सभी सभी क्या है, आठों बच्चे हैं, पाँच सॉरी पांच बच्चे हैं और यहाँ पे इनका टोटल है। अगर यहाँ पे टोटल है तो आपको यहाँ पर भी टोटल करना पड़ेगा, यानी कि आपको बीच में आपको प्लस लगा दो, सबको आपको यहाँ पर भी जोड़ देना है, ठीक है। थोड़ी जगह कम है तो इसको मैनेज करना। क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, आप खिचड़ी बन गई है क्वेश्चन की, यहाँ पर आपकी गलती नहीं होगी क्योंकि सभी में प्लस का साइन है। तो सभी पहले आप एक्स एक्स को जोड़ लो, ठीक है। कितने एक्स बन गए भाई, पाँच एक्स बन गए ना, एक दो तीन चार पाँच, पाँच एक्स बन गए। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया भाई, यहाँ पे सीधा आपने फाइव एक्स लिख दिया, कोई दिक्कत। अब जो एक्स के अलावा जितनी संख्याएं हैं, चार और दो छः, छः और छः बारह, बारह और आठ कितने होते हैं, बीस होते हैं। यहाँ पर आप इनको जोड़ के लिख दो बीस। तो इनको सोल्व करने के बाद हमारा फाइव एक्स प्लस बीस बन गया और इसकी जो वैल्यू हमको दे रखी है वो कितनी दे रखी है, साठ दे रखी है। समझ में आया इतना यहाँ पे सबको? अब यहाँ पर देखो ये बीस इधर जाके माइनस हो जाएगा साठ में, क्योंकि दोनों प्लस के हैं। तो यहाँ पे कितना बच गया, चालीस बच गया और यहाँ पे आ गया आपका फाइव एक्स और एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से, पंजू अठे चालीस, एक्स की वैल्यू आ गई आठ। अब आपने एक्स माना था सबसे छोटे बच्चे की उम्र, सबसे छोटे बच्चे की उम्र आपने एक्स मानी थी, तो सबसे छोटे बच्चे की उम्र कितनी है, आठ है। हमसे बोला है सबसे बड़े बच्चे की उम्र, तो यहाँ पर सबसे बड़ा क्या दिखाई दे रहा है आपको, सबसे लास्ट देखो आप एक्स प्लस आठ, जहाँ पे मैं ये घुमा रहा हूँ गोल गोल, एक्स प्लस आठ जो है सबसे बड़े बच्चे की उम्र है। तो इस आठ में हमको आठ और जोड़ना पड़ेगा, तो हम आठ और जोड़ देंगे। आठ और आठ कितने होते हैं, सोलह होते हैं। तो जो सबसे बड़ा बच्चा है उसकी उम्र कितनी आ जाएगी भाई, सोलह वर्ष आ जाएगी, जो कि ऑप्शन ए में दिखाई दे रहा है। क्या सभी को समझ में आया है क्या? क्या सभी का आंसर सही है? ऑप्शन ए हमारा सोलह आएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन और आपका लास्ट प्रश्न है इस तरह से, 0.6 और 0.6 के बीच में क्या अंतर है। अब यहाँ पे गलती मत करना कोई भी। 0.6 को हम क्या लिखेंगे, छः बटा दस लिखेंगे, ठीक है। और 0.6 प्रतिशत को हम क्या लिखेंगे, छः प्रतिशत का सौ तो नीचे आएगा ही आएगा, बट यहाँ पर जो है एक डिजिट छोड़ के जो पॉइंट लगा है इसका भी नीचे जीरो आ जाएगा। और हमको बोला है इनके बीच का अंतर क्या होगा, तो बीच में क्या आएगा आपके माइनस का साइन आ जाएगा। ये आपको सोल्व करना है बस, ठीक है। तो इनका आप अगर आप एलसीएम लोगे तो इनका एलसीएम कितना आएगा भाई, यहाँ पे आएगा एक हज़ार, ठीक है। अब एलसीएम लेके आप सोल्व कर लेंगे ना तो यहाँ पे आपका बनेगा छः सौ, ठीक है, यहाँ पे आपका बनेगा छः। अब इसको आप सोल्व करेंगे तो यहाँ आपका आपका बनेगा पाँच सौ चौरानवे और नीचे आपका कितना है भाई एक हज़ार है। अब तीन डिजिट छोड़ के आपका पॉइंट लग जाएगा। एक हज़ार अगर मैं ऐसे काट दूँ तो तीन डिजिट छोड़ के आपका यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा। Zero point five nine four, option B आपका राइट आंसर होगा। क्या सभी का आंसर सही आ रहा है? ओके तो गाइज ये थे आपके टॉप फिफ्टी प्रश्नों का टेस्ट। बिल्कुल आपके एग्जाम में ऐसे प्रश्न आएंगे। उम्मीद करूंगा आपको सॉल्यूशन अच्छा लगा होगा, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा होगा। तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर करें और नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। और इसका आपको मैं बताना भूल गया, बीच में बताना भूल जाता हूँ कभी-कभी, इसका आपको पूरा कंप्लीट पीडीएफ भी मिलेगा। यदि आपको पूरा कंप्लीट पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक है, आप उस Telegram Channel को जाकर जरूर ज्वाइन करना, वहाँ से आपको जो है पूरी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। कुछ लोग जो है लिंक से Telegram Channel नहीं ज्वाइन कर पाते, तो आप क्या करो, टेलीग्राम में जाके भी हमारे चैनल का नाम Shubham E CLASSES सर्च करोगे तो भी हमारे चैनल का नाम आ जाएगा। वहाँ पर आप जाके हमारा जो है चैनल उसको ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पे आपको उसकी बिल्कुल फ्री में पीडीएफ मिल जाएगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।